YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा की जन क्रांति यात्रा का सातवां चरण 18 नवंबर से शुरू हो जाएगा। कांग्रेस सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने ये जानकारी दी और कहा कि 18 नवंबर को हिसार के बरवाला में रैली होगी और सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने यह भी कहा कि उनकी कोशिश है कि बीजेपी ने जिस तरह से लोगों को परेशान किया है, बीजेपी सरकार से लोग परेशान हैं, आज हर वर्ग दुखी है और सरकार की गलत नीतियों को वो जनता के बीच में पहुंचाएंगे। सरकार से परेशान है हरियाणा के लोग और अब वो सरकार को बदलना चाहते हैं, ये कहा सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि 11 दिसंबर के बाद हिसार के तमाम विधानसभा में जाएंगे। वहीं उन्होंने पेहोवा की रथ यात्रा के बाद हमने इसके लिए ब्रेक दिया क्योंकि किसान की फसल की कटाई का वक्त है। सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने यह भी कहा कि रथ यात्रा से एक बात साफ हो गई है कि हरियाणा में लोगों का सभी राजनीतिक दलों से मोह भंग हो गया है और अब एकमात्र विकल्प भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं।
आप लोगों को, आप लोग के माध्यम से जो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के नेतृत्व में जन क्रांति रथ यात्रा जो चल रही है कांग्रेस पार्टी की, उसके नए चरण का जो हमने प्लान बनाया है वो आपके माध्यम से हम सबको प्रदेशवासियों को बताना चाहेंगे। 18 नवंबर को दिवाली के बाद हिसार जिले में रथ यात्रा का पहिया घूमेगा। बरवाला के अंदर हिसार में 18 नवंबर को बरवाला में एक बड़ी जनसभा की जाएगी। उसके बाद चूंकि राजस्थान के चुनाव एक हरियाणा के लिए बड़े महत्वपूर्ण चुनाव हैं, हरियाणा के साथ लगता प्रदेश है राजस्थान, तो बहुत लोग राजस्थान और मध्य प्रदेश के चुनाव में अलग-अलग जगह कार्यरत रहेंगे। तो 18 की हम एक बड़ी मीटिंग करके रथ यात्रा का शुरुआत करेंगे हिसार में, और उसके बाद जो तमाम विधानसभाओं में जाएंगे वो 11 दिसंबर के बाद राजस्थान चुनाव, मध्य प्रदेश चुनाव के बाद उसकी गिनती करेंगे। बीच में जो एक महीने का हमने गैप दिया था पेहवा की रथ यात्रा के बाद, जो एक अनटाइमली बारिश हुई, बेमौसम बारिश, जिससे किसान को अपनी फसल बचाने के लिए खेत में जाना पड़ा और कटाई का जो सीजन आया, तो उसको देखते हुए, किसान की समस्या को समझते हुए हमने ये एक महीने का ब्रेक दिया। 18 नवंबर को अब हिसार से बिगुल बजेगा दोबारा से। राजनीतिक तस्वीर है वो हरियाणा की स्पष्ट रूप से सामने आ रही है और वो राजनीतिक तस्वीर ये बन रही है कि भाजपा सरकार बिल्कुल विफल हो चुकी है। बाकी दलों के अंदर भी जो परिस्थितियां हैं उनके कार्यकर्ता विचलित हैं, तो ऐसे मौके में एकमात्र विकल्प हरियाणा में चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का नेतृत्व और कांग्रेस पार्टी का एकमात्र विकल्प हरियाणा के लोगों के सामने है, जो एक विकल्प प्रदेश को सकारात्मक दिशा में दोबारा से भाईचारे, विकास और खुशहाली की तरफ लेके जा सकता है। वो यही एक, एक एकमात्र विकल्प हरियाणा के लोगों के आ, की भावनाएं ऐसी बन रही हैं कि यही विकल्प उनको नजर आ रहा है।